Welcome to Jyoti kitchen. आज बनाते हैं पनीर Veg biryani. बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाएँगे। कुछ टिप्स शेयर करूँगी आपके साथ। तो चलिए शुरू करते बनाना। दो टेबलस्पून तेल डाल दिया था पैन में। 200 ग्राम पनीर लिया, इसके पीसेस कर लिए मैंने। अब इसके अच्छे गोल्डन ब्राउन होने तक इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने से Paneer biryani बहुत बढ़िया बनती है। आप चाहे तो कच्चा भी डाल सकते हैं। अब इसे प्लेट में निकाल लेंगे। दो टेबल स्पून घी भी डाल दिया है। एक टीस्पून जीरा डालेंगे। अब इसे अच्छी तरह भून लेंगे। सभी खड़े मसाले डालेंगे। दो तेज़पत्ता, दो छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, दो दालचीनी के टुकड़े, चार लौंग, चार काली मिर्च। खड़े मसाले डालने से बढ़िया biryani बनती है। आप इस biryani को ज़रूर बनाएं। कटा हुआ प्याज डालेंगे, एक मैंने काट कर रखा था। दो तीन हरी मिर्च डालेंगे और अच्छी तरह इसे भून लेंगे। गाजर डालेंगे, एक बड़ा कॉर्न के दाने डालेंगे। आप चाहे तो मटर के दाने भी डाल सकते हैं। इसे अच्छी तरह मिला लेंगे। अदरक का पेस्ट डालेंगे, कटा हुआ टमाटर, पुदीना के पत्ते डालेंगे। इससे बढ़िया खुशबू आएगी, biryani में बढ़िया स्वाद भी आएगा। आप पुदीना ज़रूर डालें। नमक स्वाद अनुसार। दो बड़े चम्मच मैंने biryani मसाला डाला है। आप चाहे तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं। आप और भी सब्जी ऐड कर सकते हैं अपने हिसाब से, कम ज़्यादा की मात्रा। अब इसे पनीर डालेंगे, पीसेस जो तले हुए थे, इसे अच्छी तरह मिलाएंगे। एक कप चावल बासमती लिए थे, इसे सोख करके रख दिया था आधा घंटा पहले। अब इसमें डालेंगे। बासमती चावल से biryani बढ़िया बनती है। आप चाहे तो नॉर्मल चावल भी ले सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह मिलाएंगे। दो कप गर्म पानी डाला है। एक कप चावल के लिए दो कप पानी डालेंगे। इससे बढ़िया biryani बनेगी। नम नींबू का रस डालेंगे, इससे बिल्कुल दाना अलग-अलग हो जाता है चावल का। अब इसे दस मिनट के लिए ढक्कन रखकर पका लेंगे। प्लीज़ रेसिपी पसंद आए तो आप इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखिए कितनी बढ़िया biryani बनी है, बिल्कुल दाना दाना अलग हुआ है राइस का। मिलते नई रेसिपी के साथ। Thank you for watching.